हाय एवरीवन, आज है लेसन नंबर फाइव और आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा निगलेक्ट भी किया जाता है, वो है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी जनरली अगर आप देखो तो बहुत ज़्यादा इग्नोर कर दी जाती है प्लेयर के थ्रू, और उसकी जो उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं कि उसमें आपको इंजरीज होने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं, बॉडी स्टिफ हो जाती है, आप ऑप्टिमल लेवल पर परफॉर्मेंस कभी नहीं कर पाते। आप कितनी भी स्ट्रेंथ कर लीजिए, कितनी भी ट्रेनिंग कर लीजिए, अगर आपकी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, आपकी जो मसल की जो ऑप्टिमल लेवल पे जो उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए वो नहीं है, तो आप कभी भी पूरा फोर्स एग्जर्ट नहीं कर पाएंगे। तो पूरे फोर्स लगाने के लिए आपको फ्लेक्सिबिलिटी बॉडी के अंदर, मसल के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। अब फ्लेक्सिबिलिटी आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। फ्लेक्सिबिलिटी जनरली दो तरीके की होती है, अगर मैं आपको बताऊं। अब उसमें फ्लेक्सिबिलिटी में क्या आता है कि एक तो आपकी डायनामिक वे में आप करते हैं, एक आप स्टैटिक वे में करते हैं, जिसको आप स्ट्रेचिंग बोलते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी जो इंप्रूव होती है वो आपके दो तरीके से आप टारगेट करते हैं, या तो आप डायनामिक वे में करते हैं या फिर स्टैटिक वे में करते हैं। अब स्टैटिक वे में क्या होता है, स्टैटिक वे में आप एक मसल को स्ट्रेच करने के बाद वहाँ पर होल्ड करते हैं पंद्रह से तीस सेकेंड या फिर एक मिनट तक। तो आप उसको एक जगह पे जब होल्ड करते हैं तो उसको स्टैटिक स्टैटिक स्ट्रेच बोला जाता है। वहीं डायनेमिक स्ट्रेचिंग क्या होती है, उसके अंदर आप मूवमेंट इंक्लूड करते हैं हल्की हल्की, उसमें आपकी जो रेंज ऑफ मोशन है वो इंक्रीज़ करते हैं। तो आप वहाँ पे एक जगह रुकते नहीं हैं, आप अप एंड डाउन आप स्ट्रेच करते हैं। आ, जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताऊँ, अगर अभी मेरे को अपनी फोर आर्म स्ट्रेच करनी है तो स्टैटिक स्ट्रेच में क्या होगा कि आप सिंपल इसको होल्ड करेंगे। वहीं अगर इसको आप डायनेमिक वे में करना है तो डायनेमिक वे में आप इसको स्ट्रेच करेंगे, रिलैक्स करेंगे, स्ट्रेच करेंगे, रिलैक्स करेंगे, स्ट्रेच करेंगे, रिलैक्स करेंगे। तो आप एक तरीके से मूवमेंट इंक्लूड करते हैं। तो डायनेमिक वे में आपकी मूवमेंट रहती है, स्टैटिक में आप एक जगह होल्ड करते हैं। आप कौन से स्ट्रेचिंग कब करनी चाहिए वो उस पर बात करते हैं। जब आप वार्म अप करते हैं तो डायनेमिक वे में आप स्ट्रेचिंग करें। तो डायनेमिक वे में क्या आपको, क्योंकि अभी फील्ड के अंदर आपको मूवमेंट करनी है तो आप अपने रेंज ऑफ मोशन इंप्रूव करेंगे, एक आ, उसके अंदर मोशन रहेगा आपका, या एक जगह स्टैटिक स्ट्रेच नहीं करेंगे। वहीं जब आपका आप गेम इंक्लूड हो चुकी होती है तो उसके बाद आप स्टैटिक स्ट्रेच करते हैं, उसके अंदर आप तीस सेकेंड एक मिनट तक एक पोजीशन में आने के बाद होल्ड करते हैं, तो उसको स्टैटिक स्ट्रेचिंग बोलते हैं। तो इन दोनों के ऊपर आपको ज़रूर काम करना चाहिए। स्टैटिक स्ट्रेचिंग भी दो तरीके की होती है कि जो आप खुद से करते हैं उसको एक्टिव स्टैटिक स्ट्रेचिंग बोलते हैं, कि उसके आप खुद करते हैं। और पैसिव में क्या होता है, पैसिव स्ट्रेचिंग होती है, उसके अंदर आपका जो ट्रेनर है या फिर कोई आपका पार्टनर है या फिर कोई फिजियो आपको स्ट्रेच कराते हैं तो उसको पैसिव स्ट्रेच बोलते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव कर सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करने के लिए हर रोज़ आप फ्लेक्सिबिलिटी पे काम कर सकते हैं अपनी। आ, सुबह अगर आपको वार्म अप में करना है तो आप डायनेमिक वे में करें, पंद्रह से आठ से पंद्रह रेपिटेशन आप उसके कर सकते हैं किसी भी एक्सरसाइज के।
वहीं जब आपको कूल डाउन करना है तो आप उसको एक जगह पे होल्ड करें पंद्रह से एक एक मिनट तक का टाइम, आपको जो भी कंफर्टेबल लगे आप उस तरह से आप उसको टारगेट कर सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मैं आपको एक एग्जांपल और बताऊं इसमें कि जब आप थ्रो करते हैं तो जब आपका मसल पूरा, जब आप पूरा स्ट्रेच करके थ्रो करोगे तो आप ज़्यादा पावर लगा पाओगे, रादर देन जस्ट खाली आपका पूरी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं, आपकी बॉडी टाइट है तो कभी भी उस तरीके से फोर्स नहीं लगा पाओगे। कई बार आपने देखा होगा जैसे जिम में काफ़ी लोग होते हैं, उनकी मसल्स तो बहुत होती है, उनकी स्ट्रेंथ बहुत होती है, लेकिन वो जिस तरीके से आप थ्रो कर पाते हैं उस तरीके से थ्रो नहीं कर पाते। वो क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि उनकी बॉडी इतनी ज़्यादा स्टिफ हो गई होती है, उनकी बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती, तो कभी वो जो उनको फोर्स लगानी होती है उस तरीके से वो नहीं लगा पाते जो हमें लगानी होती है। तो फ्लेक्सिबिलिटी क्रिकेट के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपको इसको इम्प्रूव करने के लिए इस पर डेली काम करना चाहिए। और प्रैक्टिस सेशन के बाद में, प्रैक्टिस सेशन से पहले, जिम सेशन से पहले या जिम सेशन के बाद में, किसी भी सेशन के अंदर आप इसको, इन दोनों चीज़ों को ज़रूर इंक्लूड करें, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो इससे आपको ज़रूर गेम में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलेगी और इसके बाद साथ ही इंप्रूवमेंट के साथ में आप इंजरी फ्री भी रहेंगे, क्योंकि जब आपका मसल एक अच्छे लेवल पे स्ट्रेच है तो आपको कोई ऐसे स्टिफनेस नहीं है, तो आपको कोई ऐसे झटके लगना या फिर कोई एकदम से मसल टीयर हो जाता है या फिर एकदम कुछ स्पाज्म वगैरह क्रिएट हो जाते हैं, तो वो सबसे भी आप बचे रहेंगे। तो फ्लेक्सिबिलिटी किसी भी प्लेयर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फ्लेक्सिबिलिटी की मैं आने वाली वीडियोस ज़रूर लेके आऊँगा कि आप कैसे वार्म अप में एक्सरसाइज कर सकते हैं। वार्म अप की मैंने वीडियो इनफैक्ट बनाई भी हुई है, आप उसको जाके चैनल पे देख सकते हैं। और कूल डाउन के ऊपर आपके लिए मैं जल्दी वीडियो लेके आऊँगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.